बिना बिखरे, बिना फटे एकदम ये टेस्टी पालक रोल हमने बनाए हैं और हमारा एक भी पालक रोल बिखरेगा नहीं और ना ही फटेगा। एक नई ट्रिक है, अगर आपको मेरी ट्रिक ये पसंद है और देखना चाहते हो तो एक बार मेरी वीडियो को ज़रूर देखोगे। ये देख लो दोस्तों, कितने अच्छे ये मैंने पालक रोल और झटपट से बना दिए हैं और टेस्ट इनका एकदम लाजवाब है। आप एक बार ज़रूर बनाओगे। अगर यहाँ तक मेरी वीडियो देख ली है तो ज़रूर आगे भी देखोगे, मुझे विश्वास है। तो ये कैसे बनाए हैं, मैंने पालक से बनाए हैं। पालक का ये मैंने एक जिस तरह बड़े बड़े पत्ते होते हैं वो बड़े पत्ते ले लिए हैं और उनका क्या करेंगे, जो पीछे की ये डंडी साइज होती है ये ये इसकी चक्कू से काट लेंगे हम। इस तरह हम ये लंबी सी जो इसके साथ में है ये ये काट के फिर इसके जो पीछे का हिस्सा होता है, यहाँ भी थोड़ा सा ये टाइट हिस्सा होता है इसका, ये देख लीजिए, भी मैं इसे चक्कू से निकाल लूंगी। जहां तक आप निकाल सकते हो वहीं से तक निकाल लेना इसको, ध्यान रहे पत्ता आपसे फटे ना। ये देख लो मैंने सभी निकाल लिए और एक भी पत्ता ये फटा नहीं है, साबुत है पूरे। तो अब क्या करेंगे हम, एक कटोरी मैंने मटर ली है और चार आलू, मैंने एक साथ ही दोनों चीज़ों को उबाल लिया था। ये सॉफ्ट हो चुकी है अच्छे से मटर और आलू भी हमारे उबले हुए हैं। मैंने दोनों को एक साथ ही उबाल लिया था। फिर जरा सा तेल लेके जीरा डाल दिया उसमें, फिर चार पांच हरी मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर इसमें हम एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, जरा सी हल्दी डाल देंगे आधी चम्मच, और एक चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद फिर मटर और हरा धनिया डाल देंगे, ये भी अच्छे से मिला लेंगे। फिर जो हमारे आलू थे उनको थोड़ा मैंने बाहर ऐसे मतलब दबा के फोड़ लिया था और वही इसके अंदर डाल दिए हैं। और इसको अब हम अच्छे से मिलाने के बाद एक प्लेट में निकाल लेंगे और इस पहले अच्छे से मिला लेना इनको। ये देखिए प्लेट में निकालने के बाद मैंने थोड़ा गरम मसाला एमडीएच वाला है ये डाल दिया है और हाथों से ही मिला लूँगी, क्योंकि ये जो मटर है ये भी अच्छे से सॉफ्ट है, ये भी अच्छे से मतलब आलू के साथ मिक्स हो जाएगी। ये फीलिंग एकदम टेस्टी बन के तैयार हुई है। फिर हमने इसके लिए क्या किया, डेढ़ कटोरी हमने बेसन ले लिया है और इसमें हम फिर आधी चम्मच नमक डाल देंगे, क्योंकि हमने फीलिंग में भी एक चम्मच डाल दी है नमक। ये छोटी चम्मच है, ज़्यादा बड़ी नहीं है ये। और आधी चम्मच हम इसमें हल्दी और आधी चम्मच ही ये लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। नमक और मिर्च आप अपने हिसाब से डाल लेना। इसका हम अच्छे से एक ना ज़्यादा गोल हमारा पतला होना चाहिए और ना ही एकदम टाइट वाला होना चाहिए। ये गोल मैं कैसे बनाया है मैंने, मैं दिखाती हूँ। बनाने के बाद मैं इसको पाँच मिनट रखती भी हूँ, अब मैं पाँच मिनट बाद दिखाती हूँ। फिर हमने एक पत्ता लिया है और फीलिंग लेके जितनी इस पत्ते की साइज में आ जाए तो उतनी रख के हमने पत्ते को आप कौन से भी साइड से फोल्ड कर लेना, इधर से या उधर से, एक ही बात है। लेकिन फोल्ड करना थोड़ी सावधानी से, कहीं आप पत्ते को इसको फाड़ ना दें। इस तरह आराम से इसको हल्के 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 हाथों से इस तरह फोल्ड करते रहें और बस ऐसे ही। और इसको अब खुली साइड से नीचे रख के ऐसे, बस ये खुलेगा नहीं। मैं इस तरह मैं सभी पत्तों को तैयार कर लूँगी एक एक। ये देखिए दोस्तों इस तरह। अब इसको मैं इसको भी रखती हूँ, ये भी तैयार हो गया है। मैं इसी तरह मैं जितने भी मेरे पास पत्ते मैं सभी को इसी तरह मैं इसको तैयार करती हूँ। ये देख लो, अगर दोनों साइड से अगर आपकी फीलिंग थोड़ी सी बाहर भी निकल रही है तो हाथों से ऐसे अंगूठे से उंगली से इसको दबा भी देना ऐसे, ये निकलेगा नहीं। ये देख लो मैंने सभी को तैयार कर लिया, कितने सुंदर लग रहे हैं ये। अब इसे और ये बेसन का गोल देख लो, ना पतला है और ना ही ये ज़्यादा गाढ़ा है। अब क्या करेंगे, पत्ते को हम इस तरह इसमें फोल्ड कर देंगे और तेल में हम आराम से डाल देंगे, कोई झंझट नहीं है, कुछ भी नहीं खुलेगा। ये देख लो मैंने एक तो डाल दिया है और आप सोचते होगे कि खुलेगा या ना खुलेगा, ये तो दिखाई नहीं, मैं मैं दिखाती हूँ अगले पत्ते में। ये थोड़ा सा कटिंग में ये थोड़ा सा कट गया है, लेकिन मैं अगला पत्ता दिखाती हूँ आपको, खुले साइड से डाल के दिखाऊंगी। ये देख लो, ये इस इस साइड से मैंने खुला हुआ है, ऊपर डाल दिया है। अब क्या करना, मैंने इसको हिलाना नहीं है, दो मिनट इसको अच्छे से ऐसे ये टाइट हो जाएगा, ये फिर कहीं नहीं खुलेगा। ये देख लो मैंने इसको अब थोड़ा फ्राई कर लिया है, ये खुलेगा नहीं, बिल्कुल भी नहीं खुलेगा अगर हम इसको दो मिनट तक हिलाए ना तो, क्योंकि बेसन की जो ऊपर से परत बन जाती है वो थोड़ी टाइट हो जाती है और पत्ते को खुलने नहीं देगी। अगर आपसे ऐसे हो जाता है तो की बात है, नहीं तो मैं आगे एक ट्रिक है, मैं उसी ट्रिक से बताती हूँ। और ये ट्रिक भी देख लो, एक भी रोल है ये खुलेगी नहीं, ऐसी है देख लो। दूसरी ट्रिक क्या है वो भी बताती हूँ मैं। ये देख लो पत्ता थोड़ा सा खोल के और इस तरह हम इसके अंदर थोड़ा सा बेसन लगा लेंगे और फिर इसको फोल्ड कर देंगे। फिर से हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऐसा बेसन का गोल लगा देंगे और इसको डीप कर लेंगे। और अब इसको कैसे भी मर्जी आप इसको डाल दो, ये अब बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। जिनसे खुल जाते हैं पत्ते वो इस ये ट्रिक आजमाए, पत्ता पत्ते के थोड़े से अंदर भी बेसन डाल दें और उसके बाहर से भी, तो फिर आप कैसे भी डाल लो कोई झंझट नहीं है, पत्ता आपका एक भी नहीं खुलेगा। मैं इसी तरह मैं सभी को बना के तैयार करके दिखाऊंगी आपको।
ये देख लो दोस्तों, मैं एक एक पत्ते को बिना ही खुले ही मैं तैयार कर रही हूँ और ये इतने टेस्टी ये पालक रोल नाश्ता तैयार होके दिखाऊँगी मैं आपको कितना अच्छा ये बन के तैयार हुआ है। अगर आपको भी मेरी ये वीडियो यहाँ तक भी देख ली है और पसंद आई है तो प्लीज़ एक बार लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करोगे आप दोस्तों। आपके साथ की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, क्योंकि मैं मेहनत भी बहुत कर रही हूँ। मैं डेली की एक दो वीडियो ज़रूर डाल देती हूँ और रिस्पॉन्स कुछ ज़्यादा मिलता नहीं है तो थोड़ा सा आप समझ सकते हो कि हिम्मत से हार जाते हैं। तो फिर आप प्लीज़ मेरे वीडियो की तरफ थोड़ा ध्यान दें। ये देख लीजिए दोस्तों, एक एक रोल मेरा फट इस तरह फटेगा नहीं है। मैं अच्छे तरीके से इनको फ्राई करके दिखाती हूँ मैं। ये देख लो दोस्तों, मैं एक एक कितने अच्छे से तरीके से मैंने बना दिए, मैं इनको डाल के दिखाती हूँ। ये देख लो दोस्तों, कितने अच्छे हमारे टेस्टी पालक रोल ये नाश्ता तैयार हुआ। आप इन्हें सुबह बच्चों को बना के दे सकते हो, लंच में भी उनके लंच बॉक्स में डाल सकते हो। चटनी के साथ, लाल हरी चाय के साथ, अगर आप एक पीस भी ऐसे उठा के खाओगे तब भी ये इतने ही टेस्टी लगेंगे। अगर किसी मेहमान के आगे अगर आप इनको बना के रखते हो ना, पक्का मैं गारंटी देती हूँ आपकी तारीफ सालों साल होगी, अगर एक बार आपके मेहमान इस पालक रोल नाश्ते को खा लेंगे तो। क्योंकि मुझे पता है ये कितने टेस्टी है, मैं इतनी गारंटी से मैं तभी कह रही हूँ क्योंकि ये टेस्टी इतने हैं और बनाना तो आपने देख लिया, कोई ज़्यादा झंझट नहीं है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर।